नमस्कार, बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए एक नजर डालते हैं खबरों की ओर। बिहार सरकार के कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह, सांसद अजय मंडल, प्रभारी कुलपति डॉक्टर आर के सोनी ने संयुक्त रूप से फीता काटा और पौधारोपण किया।
इस दौरान कृषि मंत्री ने छात्रावास का निरीक्षण किया। आपको बता दें कि ग्राउंड प्लस दो के 3300 वर्ग मीटर में बनाए गए इस छात्रावास में लगभग 6 करोड़ की लागत से प्रथम तल में 40 कमरे और द्वितीय तल में 40 कमरे, जबकि ग्राउंड में 20 कमरे बनाए गए हैं। सभी कमरे में सिंगल बेड लगाए गए हैं। छात्रावास में अगर सुविधाओं की बात करें तो dining hall, wash area, service area, staff room, changing room, indoor game, meeting room, multipurpose hall शामिल है। कृषि मंत्री ने कहा कि बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर लगातार बेहतरीन कार्य कर रहा है। छात्रावास काफी सुंदर है। बीयू के तरक्की में सीएम नीतीश सरकार बीयू के साथ है। छात्रावास के उद्घाटन कार्यक्रम के बाद विश्वविद्यालय सागर में जल जीवन हरियाली योजना अंतर्गत किसान गोष्ठी कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया।
देखिए, जो सुविधाओं को बढ़ाने का काम है
जी प्रणाम प्रणाम ठीक है सर, बहुत अच्छा काम कीजिएगा
यूनिवर्सिटी कर रहा है और सरकार का संरक्षण प्राप्त है।
जी।
यूनिवर्सिटी अधिक से अधिक सेवा करे और कृषि के क्षेत्र में
Thank you sir.
इसकी बड़ी ख्याति है
हम बात करते हैं थोड़ी देर बाद।
और वह ख्याति बरकरार नहीं, आगे बढ़े और दूर दूर तक फैले, इस हेतु यह सब काम बहुत आवश्यक है। और उसी उद्देश्य से छात्राओं की सुविधा की दृष्टि से ये छात्रावास बना है, जो आधुनिक साज सज्जा के साथ है, सुविधाओं के साथ है।
बीसीएन न्यूज के लिए भागलपुर से मनोज कुमार सिंह की रिपोर्ट।
मामला सुपौल जिले के त्रिवेणीगंज अनुमंडलीय मुख्यालय अंतर्गत एसडीएम कार्यालय का है। एसडीएम एसजेड हसन ने बताया कि आगामी 1 फरवरी 2021 से होने वाली परीक्षा को लेकर बैठक की गई है। परीक्षा केंद्र पर नियुक्त किए गए पदाधिकारियों के साथ बैठक कर सभी को दिशा निर्देश दिए गए हैं।
एसडीएम एसजेड हसन ने बताया कि आगामी 1 फरवरी 2021 से होने वाली परीक्षा को लेकर बैठक की गई है। परीक्षा केंद्र पर नियुक्त किए गए पदाधिकारियों के साथ बैठकर सभी को दिशा निर्देश दिया गया है। त्रिवेणीगंज में 4 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। 2021 में छात्राएं परीक्षा में बैठेगी। 1 फरवरी से 13 फरवरी 2021 तक परीक्षा चलेगी। सभी केंद्रों पर सीसीटीवी कैमरा लगाए जाएंगे। वीडियोग्राफी भी की जाएगी। पहली पाली की परीक्षा साढ़े नौ बजे से शुरू की जाएगी। दूसरी पाली की परीक्षा एक बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू की जाएगी। वहीं एसडीएम ने बताया कि परीक्षा के पहली पाली में छात्राओं को नौ बजकर बीस मिनट तक ही केंद्रों पर लाए जाएंगे। वहीं दूसरी पाली परीक्षा में एक बजकर पैंतीस मिनट तक ही परीक्षा केंद्र के 500 गज परिधि में धारा 144 लागू रहेगा। वहीं छात्राएँ की जांच के लिए महिला पदाधिकारियों की बहाली की गई है। सभी छात्राओं को परीक्षा केंद्र के अंदर चप्पल पहनकर ही जाना होगा। जूता पहन के जाने पर प्रतिबंध लगा है।
इंटरमीडिएट की परीक्षा में हमारे चार सेंटर हैं और कुल बीस सौ इक्कीस छात्राएँ हैं और चारों सेंटर के वीक्षक, प्रतिनियुक्त दंडाधिकारी, पुलिस पदाधिकारी के साथ अभी समीक्षात्मक बैठक जिला पदाधिकारी महोदय के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की गई और अलग से भी मेरे द्वारा इसकी बैठक की गई है। इसमें हम लोग केंद्र पर जो एक फरवरी से हमारा ये परीक्षा प्रारंभ है और ये तेरह तारीख तक परीक्षा चलेगा। इसमें सभी केंद्रों पर सीसीटीवी लगाई जा रही है। वीडियोग्राफी जो दंडाधिकारी हैं, वीडियोग्राफी की व्यवस्था है। धारा 144 500 गज की दूरी पर जो हमारा केंद्र है, 500 गज की दूरी पर उसके परिधि में धारा 144 लागू कर दी गई है हमारे द्वारा। फ्रिस्किंग की व्यवस्था हम लोग कर रहे हैं। जो बच्चे प्रवेश द्वार के बगल में होंगे वहाँ पे महिला कर्मी को रखा गया है, जो फ्रिस्किंग करेंगे। उसके अलावे दोबारा फ्रिस्किंग हम लोग रूम में भी करेंगे, यानी दो स्तर पर फ्रिस्किंग करेंगे।
बीसीएन न्यूज के लिए बिहार से मनीष कुमार सुपौल की रिपोर्ट।
उप मुख्यमंत्री सह मंत्री पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग तारकिशोर प्रसाद शुक्रवार को गोगबिल संरक्षक सह सामुदायिक आरक्षक का निरीक्षण करने पहुंचे, जहां उनका तथा उनकी पूरी टीम का जोरदार स्वागत हुआ।
उनके साथ प्रधान सचिव दीपक कुमार सिंह, जेडीयू जिला अध्यक्ष शमीक इकबाल, मनिहारी विधायक मनोहर प्रसाद सिंह, एमएलसी अशोक अग्रवाल, राजवंशी सिंह, डीएम कंवल तनुज, पुलिस अधीक्षक Vikas Kumar, Purnia DFO Bhaskar Chandra Bharti, Bhagalpur DFO Bharat Chintapalli, Indian bird conservation की स्टेट समन्वयक अरविंद मिश्रा, कोढ़ा विधायक पूर्व सांसद निखिल चौधरी, नरपतगंज विधायक जयप्रकाश यादव, कोढ़ा विधायिका बीजेपी जिला अध्यक्ष लखी महतो पहुंचे और नाव से गोगबील झील का निरीक्षण किया तथा देश विदेश से आए पक्षियों को देखा। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि इस झील को कैसे विकसित किया जाएगा, इसके लिए पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के प्रधान सचिव एवं उनके सारे पदाधिकारी आज हम सबके बीच उपस्थित हैं और हम लोग निरीक्षण कर रहे हैं कि कैसे आने वाले दिनों में इस झील को सामुदायिक आरक्षक के रूप में हम सब मिलकर बेहतर ढंग से विकसित करेंगे, जिससे यह झील पर्यटन के मानचित्र में दिखे। और वास्तव में मैं सुरापार टाल के भूस्वामियों को धन्यवाद देना चाहता हूँ, जिनके सहयोग तथा मेहनत से इस झील के जीर्णोद्धार को दिशा मिल पाई है। जिसके बाद वे मनिहार के नगर पंचायत भवन कार्यालय पहुंचे और वहां से सभागार में नमामि गंगे परियोजना की योजनाएं एवं कार्यों की समीक्षात्मक बैठक की, जहां नमामि गंगा परियोजना के तहत मनिहार कर गंगा घाट के विकास पर विशेष चर्चा की संबंधित पदाधिकारियों के साथ हुई तथा उन्होंने कहा कि गंगा घाट को विकसित करने के लिए नमामि गंगा परियोजना के तहत हर संभव प्रयास किया जाएगा, जिससे मनिहार गंगा घाट की पौराणिक विशेषता एवं आध्यात्मिक महत्ता बरकरार रहे। बैठक में मनिहार गंगा घाट से वैकल्पिक रास्ता बनने पर भी चर्चा हुई। बीसीएन न्यूज के लिए कटिहार से विमल कुमार की खास रिपोर्ट।
बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए बीसीएन न्यूज। नमस्कार।